तो फ्रेंड्स आपके लिए वैकेंसी एक और लेके आया हूँ SMPCIL में, जो कि निकली है India security press में, ठीक है। यहाँ जो आपका वेबसाइट अवेलेबल करवाया है वो है आपका जो कि नासिक SMPCIL, ठीक है। और इसी के साथ में जो एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको दिया गया है वो है zero two oblique twenty twenty two. हाँ, एक बात मेंशन कर दूं कि नो अदर मीन्स और mode of application will be accepted, ठीक है। तो यहाँ पर जो है किसी और तरीके से नहीं किया जा सकता एप्लीकेशन अप्लाई, ठीक है। अब इम्पोर्टेंट डेट की अगर बात करें तो ये होता है आपका ओपनिंग डेट जो आपको दी गई है वो होगी आपकी आठ अक्टूबर से आठ नवंबर तक, ठीक है। और इसी के साथ में जो आपका पेमेंट डेट दे रखी वो भी एज it is same रहेगी। और बात करें तो आपके जो एग्ज़ाम होगा तो वो भी आपका दिसंबर 2022 से जनवरी 2023 में ये पेपर आपके हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो वैकेंसीज़ और पोस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो दे रखा है वो होगा आपका W L W one level तक, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं आप जूनियर टेक्नीशियन जो कि टेक्निकल है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसके लिए क्या Qualification चाहिए। लेवल जो है डब्ल्यू वन आपको बता दिया है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है इसमें थर्टी दी गई है। पे स्केल जो है वो थ्री लेवल का है पी आर सी, और जो हो गया अठारह हज़ार सात सौ अस्सी से सड़सठ हज़ार तीन सौ अच्छी, इतनी अच्छी आपको जो है सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर सबके लिए जो सैलरी स्केल है वो बिल्कुल सेम रखा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से जो है ये बिल्कुल आपके लिए सबसे अच्छा एक सैलरी पैकेज हो जाता है। इसी के साथ में जो बात करते हैं एससी की, तो देखिए थर्टी पोस्ट के लिए जो है यहाँ पे एससी की चार पोस्ट रखी है, एसटी के लिए दो पोस्ट है, ओबीसी के लिए सात पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन पोस्ट है, जनरल के लिए चौदह पोस्ट है। तो इस तरीके से आपको जो है थर्टी पोस्ट जो है यहाँ पर टोटल अवेलेबल हो जाता है। इसी के साथ में अगर जूनियर टेक्नीशियन कंट्रोल, ठीक है, तो इसमें जो है थर्टी एट पोस्ट है और एससी के लिए तीन है, एसटी के लिए दो है, ओबीसी के लिए बारह है, ईडब्ल्यूएस के लिए चार है, जनरल के लिए सत्रह है। तो ऐसे करके अड़तीस पोस्ट हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं जूनियर टेक्नीशियन जिन्होंने टेक सपोर्ट और डिज़ाइनिंग में किया है, तो ये जो है आपके पोस्ट यहाँ पर दो अवेलेबल की गई है, जो कि एक तो जनरल में दी गई है, ठीक है, सिर्फ ओनली जनरल के लिए दो पोस्ट है यहाँ पर अवेलेबल, ठीक है। जूनियर टेक्नीशियन जिन्होंने मशीन शॉप में किया है, तो मशीन शॉप के लिए आपको जो है नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ चार दी गई है, वो भी आपके जनरल में दी गई है, ठीक है। जूनियर टेक्नीशियन जो इलेक्ट्रिकल से किए हैं डिपार्टमेंट के लिए है, तो यहाँ पर आपके जनरल की दो पोस्ट है, ठीक है। और इसी के साथ में जो इलेक्ट्रॉनिक्स जूनियर इंजीनियर के लिए जूनियर टेक्नीशियन, ठीक है, तो यहाँ पर जो है जनरल के लिए दो पोस्ट दी गई है। Same as it is store के लिए भी दो पोस्ट है और सी एस डी के लिए भी चार पोस्ट दे रखी है और ओबीसी के लिए एक पोस्ट दी गई है। तो इस तरीके से टोटल पाँच पोस्ट हो जाता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको जो एक चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पर एक पोस्ट जो है वो P W P W B D के लिए रखा है, जैसे कि पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाले के लिए, और एक्स सर्विसमैन के लिए जो है आपको आठ पोस्ट अवेलेबल करवा रखी है।
तो देखिए आपको कहाँ कहाँ पर पोस्टिंग मिल सकती है, इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको ये पॉइंट्स दिया है, जैसे कि the selected candidate will be initially posted in the India security press, ठीक है, कहाँ पर आपको पोस्टिंग मिलेगी यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है। तो ये जो है ना, जो है Nashik road, Maharashtra, however they are liable to transfer, जो है इनका ट्रांसफ़र किया जा सकता है डिपार्टमेंट ऑफ या फिर यूनिट ऑफ SMPCIL। तो ये है नर्मदापुरम, देवास, दिल्ली, नोएडा, मुंबई, हैदराबाद एंड कोलकाता। यहाँ पर जो है as per requirement of company के तौर पे जो है आपको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इसी के साथ में the selected candidate will have work for eight hour per day, आपको जो है आठ घंटे काम करना पड़ेगा per day with the six day weeks, ठीक है। तो एक वीक में जो है छः दिन आपको काम करना होगा। इसी के साथ में जो है यहाँ पे forty eight hour per week जो है they will not have any claim for OT, आप जो है ओवर टाइम के लिए क्लेम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। And other prevent prevailing incentive scheme E T C, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि आपको जो है द पोस्ट नोटिफाइड इंक्रीज और decrease as per need of requirement, तो यहाँ पर जो है पोस्ट को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। The requirement process for the post of any particular post, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपसे कहना चाह रहा है कि भी ये जो है पोस्ट यहाँ पर रिक्वायरमेंट जो है इसको कैंसिल, सस्पेंड और terminated without assigning any reason जो है ख़त्म किया जा सकता है। The design of management will be final and no appeal will be entertained. तो यहाँ पर जो है किसी भी प्रकार की जो है आप अपनी तरफ से जो है रिकमेंडेशन नहीं दे सकते हैं, ठीक है। हाँ, those already working in central government, यदि आप किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या पीएसयू में काम कर रहे हैं तो, तो आपको उस डिपार्टमेंट से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लाना होगा, यहाँ पर अवेलेबल करवाना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा ज्वाइनिंग के वक्त। हाँ, management reserves the right to call for any additional documentary evidence. तो मैनेजमेंट जो है आपसे कुछ भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स मांग सकते हैं एविडेंस के तौर पे, जैसे कि Educational qualification, experience, age and domicile, मूल निवास और caste certificate ETC, in case में भी अगर ज़रूरत पड़ी तो। और इसी के साथ में अगर मैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ एज की बात हो रही है, ठीक है। तो एज जैसे कि यहाँ पर दे रखा है 18 से 25 वर्ष पे की यहाँ पर ज़रूरत है हर एक वैकेंसी के लिए, ठीक है। और ये जो होना चाहिए 25 साल, कैंडिडेट जो है बॉर्न नॉट अर्लियर, मतलब 9 नवंबर 1997 से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए और 8 नवंबर 2004 के बाद का आपका जन्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बीच में यदि आप, आपका बॉर्न है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन तो एज इट इज़ जैसे गवर्नमेंट रूल्स रहते हैं तो एससी और एसटी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, पीडब्ल्यूबीडी यानी कि बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ के लिए दस साल, ठीक है, और तेरह साल जो है ओबीसी के लिए और पंद्रह साल जो है एससी एसटी के लिए। एक्स सर्विसमैन के लिए जो है छः साल यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, और आठ साल फॉर एससी एसटी के लिए, और minimum of fifty years age तक होना चाहिए। और इसी के साथ में डिपार्टमेंटल कंडीशन की अगर बात करें तो नो एज की ज़रूरत नहीं है। यदि आप इसी डिपार्टमेंट में हैं तो आपको एज का कोई Criteria की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और एटलीस्ट जो है थ्री तीन साल जो है आपको काम करते हुए हो जाना चाहिए। No age relaxation would be available for S C S T O B C candidate apply for unreserved post के लिए जो है आप uh, नहीं बोल सकते कि भाई मुझे एज रिलैक्सेशन दिया जाए, ठीक है। इसी के तो अब बात करते हैं Educational Qualification की, जो कि यहाँ पे क्लोज डेट ऑफ एप्लीकेशन का मांगी गई है, ठीक है। तो अब देखिए जूनियर टेक्नीशियन टेक्निकल, इसके लिए आपको चाहिए आईटीआई सर्टिफिकेट जो कि एनसीवीटी या एससीवीटी मान्यता प्राप्त होना चाहिए, जो कि किसमें होना चाहिए, प्रिंटिंग ट्रेड जैसे कि litho offset machine, minder letter, press, press machine, minder या offset printing, plate making, electroplating, full time ITI होना चाहिए in plate maker cum impositor hand composing. यदि इसमें आपने डिप्लोमा भी किया है तो हो, आप अप्लाई कर सकते हैं जैसे कि प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में, ठीक है, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए।
सेकंड पॉइंट है जूनियर टेक्नीशियन कंट्रोल, इसके लिए भी आपको N C V T S C V T से आई टी आई किया होना चाहिए, जो कि litho offset machine minder letter as it is जो सिंपल आपके टेक्निकल में मांगा गया है वही यहाँ पर कंट्रोल के लिए भी चाहिए, ठीक है। और इसी के साथ में थर्ड पॉइंट जो है वो है जूनियर टेक्नीशियन जो कि टेक सपोर्ट डिज़ाइन में होना चाहिए डिपार्टमेंट के लिए, जो कि फुल टाइम आईटीआई होना चाहिए, जो कि certificate plate maker engraver trade, ठीक है, एनसीवीटी एससीवीटी प्राप्त। जूनियर टेक्नीशियन में बात करें मशीन शॉप के लिए तो यहाँ पर आपके पास में एनसीवीटी एससीवीटी प्राप्त जो है FITTER ट्रेड में आईटीआई किया होना चाहिए। जूनियर टेक्नीशियन जो कि इलेक्ट्रिकल के लिए तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल ट्रेड में होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स की कहें तो इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड में होना चाहिए। स्टोर के लिए कहें तो स्टोर के लिए होना चाहिए, जैसे कि FITTER ट्रेड से, है ना। और सीएसडी के लिए चाहिए तो उसमें भी आपके FITTER ट्रेड मांगा गया है। तो इस तरीके से जो ये है आपको Qualification होनी चाहिए।
Examination fees की अगर बात करें तो एप्लीकेंट जो है वो रिक्वायर होता है, नॉट रिफंडेबल होगा, ठीक है। और इसी के साथ में जो है ऑनलाइन डेट जो दी गई है वो आठ अक्टूबर से आठ नवंबर तक दे रखी है, ठीक है। और no other mode accepted, candidate are therefore requested to verify the eligibility before payment of application fees, ठीक है, अपनी एलिजिबिलिटी देख ले। और पेड नॉट बिल रिफंडेबल होगा, ठीक है। इसी के साथ में जो आपको फ़ीस देनी है, general E W S O B C are required to pay application of six hundred, ठीक है। और जो एस सी एस टी वाले हैं उनके लिए फ़ीस दो सौ रुपये रहेगा, ठीक है। साथ ही पी डब्ल्यू बी डी के लिए भी और एक्स सर्विसमैन के लिए भी। और प्रोबेशन जो यहाँ पर दे रखा है पीरियड, वो दे रखा है आपका selected candidate will be placed on probation of one year, ठीक है। और ये जो है आपका फर्दर पीरियड जो है बढ़ाया जा सकता है, जैसे कि period of probation of be extended, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर जो है ये बढ़ाया जा सकता है। इसी के साथ में बात करें तो If the performance of the candidate not found satisfied, यदि यदि आपका परफॉर्मेंस सेटिस्फाइड नहीं होगा तो यहाँ पर जो है आपको टर्मिनेट किया जा सकता है इस vacancy से। Accomodation की अगर बात करें तो all selected candidate on appointment will be eligible for allotted of quarters मिलेंगे आपको per allotment rule of company subject to availability, है ना। कंपनी के अवेलेबिलिटी के तौर पे जो है आपको प्लॉट जो क्वार्टर है वो अवेलेबल करवाए जाएंगे। और Selection Procedure जो आपका रहेगा, selection will be based on the conducted online, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट रहेगा जिसमें कि आपका कंसर्न डिस्क्रिप्लिन से आपका पेपर आएगा, जो भी आपका ट्रेड है, और अदर सब्जेक्ट, ठीक है, सेकंड पॉइंट। और the online examination shall qualify based examination for merit purpose, ठीक है। तो आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, उसके बेस पे सिलेक्शन होता है। अब सेकंड बात करते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या आपके पेपर के अंदर आएगा। तो एक तो आपका जो है professional knowledge in the respective trade, जिससे भी आपने आईटीआई की है वो यहाँ पर जो है अपने ट्रेड का 80 क्वेश्चन यहाँ पर आपको नंबर ऑफ दिया जाएगा और मार्क्स जो रहेंगे वो भी 80 रहेंगे, वन क्वेश्चन ईच मार्क्स रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है जनरल अवेयरनेस रहेगा 10 मार्क्स का, 10 क्वेश्चन रहेंगे और 10 मार्क्स रहेंगे। इंग्लिश में भी एज it is 10-10 का रहेगा और लॉजिकल रीजनिंग जो आएगी वो भी 10 नंबर की आएगी और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है वो भी 10 नंबर की आएगी। टोटल पेपर आपका 120 नंबर का हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। यदि आपको इसके ऊपर एक स्ट्रेटेजी चाहिए या फिर पुराने पेपर यदि पॉसिबल हो सका तो मैं आपके लिए अवेलेबल करवा दूंगा और लिंक जो है आपको आई बटन में दे दूँगा, तो आप जो है देख लें। इसी के साथ में जो टेस्ट will be bilingual जो रहेगा आपका लैंग्वेज वो रहेगा Hindi and English accepted. The English language selected will be the will be available only the English, ठीक है। तो ये हो गया। General Instructions जो आपके लिए यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट वो दे रखा है कि the selection procedure of application has to obtain high marks each section category of the test. तो मतलब कि यहाँ पर जो है सिलेक्शन उसी का होगा जो अपनी कैटेगरी में जो है हाईएस्ट मार्क्स स्कोर करेंगे, ठीक है, और नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आगे जा पाएंगे। इसी के साथ में the minimum qualification cut off जो रखी गई है, ठीक है, डिफरेंट कैटेगरीज के लिए, तो वो है जनरल के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए 55%, ओबीसी के लिए 50% और एससी एसटी के लिए 45%। तो नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हो गया टेस्ट वाइज जो score and score on total reported with decimal point up to 2 digit तक जो है आपका यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा मार्क्स को, ठीक है, कंपैरिजन के लिए। और ये एक इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर आपका हो जाता है कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं रखी गई है, ठीक है। आपका एग्ज़ाम जो होगा वो दिसंबर 2022 से जनवरी 2023 तक रहेगा, इसके बीच में हो जाएगा आपका पेपर, ठीक है। और Call letter जो है आपके जो है आप वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं।
हाँ, the online examination will be conduct in the कहाँ पर किया जाएगा, नासिक, मुंबई, दिल्ली, भोपाल, हैदराबाद एंड कोलकाता। इस इस प्लेस पर जो है आप पेपर सेंटर रहेंगे। Call letter के लिए जो है आप जा सकते हैं कि वेबसाइट जो आपको दी गई है वो ये है कि I S P Nashik dot S M P C I L dot com पर, है ना। अब देखिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन रजिस्टर प्रोसीजर जो है आपको फॉर्म अवेलेबल होगा ऑनलाइन, वो आपको भरना होगा, पेमेंट आपको करनी होगी। इसी के साथ में जो गाइडलाइन क्या क्या आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर, स्कैन, है ना, left thumb impression and hand writing declaration, ठीक है, ये आपको अपलोड करना होगा। और अदर गाइडलाइंस जो है आपको वेब उस पर फॉर्म के ज़रिए बता दिया जाएगा, ठीक है। एप्लीकेंट जो है अप्लाई कर सकते हैं आठ अक्टूबर से आठ नवंबर तक। हाँ, कुछ General Instructions दे रखे हैं जो आपको vacancy से पहले, मतलब भरने से पहले ये इंस्ट्रक्शन पढ़ लें कि भाई फोटोग्राफ जो है आपका 4.5 सेंटीमीटर इंटू 3.5 सेंटीमीटर की साइज़ का होना चाहिए स्कैंड, और साथ ही जो है सिग्नेचर आपका ब्लैक इंक से होना चाहिए, लेफ्ट थंब इंप्रेशन होना चाहिए वाइट पेपर पे and the black and blue ink से। The hand writing hand written declaration on the white paper black ink से होना चाहिए। टेक्स्ट गिवन बिलो क्या क्या आपका डिक्लेरेशन में होना चाहिए नीचे दे रखा है। Signature in the capital letter, आपका जो सिग्नेचर है वो कैपिटल लेटर में होना विल नॉट बी एक्सेप्टेड, तो यहाँ पर जो है आपका कैपिटल लेटर में सिग्नेचर एक्सेप्टेड नहीं किया जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ में the thumb left thumb impression should be properly scanned and not smudged, मतलब कहने का मतलब ये कि ब्लर नहीं होना चाहिए, बस क्लियरली आपका जो है वो थंब इंप्रेशन लेफ्ट हैंड होना चाहिए, क्लियर दिखना चाहिए। Candidate not having left thumb he और she may use his her right thumb, यदि आपका लेफ्ट हैंड का अंगूठा नहीं है तो आप जो है राइट हैंड का अंगूठा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ में डिक्लेरेशन जो है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल करवा दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो है आपका, ये आपका हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन होगा, इसे आप एक पेपर पे लिखकर जो है स्कैन कर लें, ठीक है। अब बात करते हैं keep the necessary detail document ready to make online payment, ठीक है, और एप्लीकेशन फ़ीस ये सब होना चाहिए। हाँ, एक जनरल गाइडलाइन दे रखा है कि have the valid personal email ID होना चाहिए। आपका ईमेल आईडी जो चालू है आप यूज़ करते हैं वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। मोबाइल नंबर आपका जो अभी रिसेंटली चालू है वो आपको होना चाहिए, ठीक है। विच शुड केप्ट एक्टिव होना चाहिए completion of this recruitment process के लिए, ठीक है। और कंपनी में भी सेंड इंटीमेशन और download call letter for the examination E T C, तो आपको जो है इसी के ऊपर मैसेज या फिर जो है मेल पर आपका Call letter भेज दिया जाएगा, ठीक है, through the registered email ID, ठीक है, and personal email ID, she should email ID, ठीक है, know before applying online must maintain that email account, ठीक है। तो आप जो है अप्लाई करने से पहले अपना मेल अकाउंट चेक कर लें।
रुको जरा, सबर करो।